हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं methi ke pakode गुजराती स्टाइल में। उसके लिए हम पहले हरी मेथी ले लेंगे और उसे अच्छे से वॉश कर देंगे। वॉश करने के बाद इसे आपको बारीक से काट लेना है। दोस्तों, मैं ज़्यादातर कोई भी वेजिटेबल कट करने के लिए सीज़र का यूज़ करती हूँ ताकि बारीक से कट जाए। चाकू से देखा होगा कि आपने अच्छे से कटती नहीं है, थोड़ी मोटी मोटी कट जाती है, इसलिए मैंने ये कैंची इस्तेमाल की है। पहले आप इसे अच्छे से पूरा बारीक बारीक काट लीजिए। बारीक से काटने के बाद आप इस एक भगोला लेकर उसमें डाल दीजिए। फिर इसमें हमें दो कटोरी बेसन डालना है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे ज़रूरत के हिसाब से और इसे मिक्स करते जाना है। देखिए दोस्तों, हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें एक कटा हुआ प्याज डालेंगे, बारीक कटी हुई मिर्च डालेंगे, अजवाइन, स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च डाल रही हूँ, ये थोड़ा सा soda, one fourth spoon soda है, थोड़ा सा मैंने ऑयल ऐड किया है। ये मैं शक्कर डाल रही हूँ आधा चम्मच और थोड़ी सी हींग। दोस्तों, अगर आप पीसी हुई शक्कर डालना चाहते हैं तो आप पीसी हुई भी डाल सकते हैं, क्योंकि ये गुजराती पको स्टाइल में पकौड़े बना रहे हैं, इसलिए मैंने ये शक्कर डाली है। अगर आपको मीठा नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपको पानी कम लग रहा है तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। फ़िलहाल मुझे ये बैटर सही लग रहा है। दोस्तों है ना, मैंने पीछे थोड़ी और मिर्ची ऐड करी थी, मुझे आधा चम्मच मिर्च कम लग रही थी। अगर आपको तीखा कम पसंद है तो आप मत डालिएगा। अब एक कढ़ाई में तेल ले लेंगे, उसे गर्म होने के लिए रख देंगे। हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें पकौड़े डालेंगे।
अब हमें इसमें बीच बीच में हिलाते जाना है। ये हमारे पकोड़े रेडी हो चुके हैं। देखिए। ओके गाइस, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। बाय, मिलते हैं नेक्स्ट।